वेलकम टो अलाइन फिश्टेज, स्वागात आपका अलाइन फिश्टेज, तो फैंट कोडिंग डिकोडिंग में हम देख रहे हैं पार्ट नमबर थर्ड जो की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन वीडियो होने वाले आप लोगों के लिए इससे पहले अगर आपने मेरी फर् किसी वेक्टिरिया एंपी का एक्जाम दिया है जो अभी जील पाउत ह्यां हुआ है अपकारी का उसमें कोशिन जो है बहूं ज्यादा टफ जो है पूचे गए थे बहुत जयादा टफ पूचे गये थे उन्हीं को मैं लेक्शा को आई हूं अगर आक चाहते हैं के और और भी अच्छी वीडियो जाएं तो आप वीडियो को जिनों शिया करिएगा इसकी PDF आपको टेलिग्राम गुरूप पर मिल जाएगा इसकी PDF यह भी वीडियो जोंगी उसकी प्लेलिश आपको वीडियो पर या फिर चैनल पर जो है जाकर आपको चेक आउट कर सकते हैं वाप हो जाएंगे चले स्टार्ट करेंगे पहले कोशन ते तो कुछ सेकेंड के लिए इस वीडियो को जरूर से करने कोशन करने कोशन करूंगा आप लोग करना यह है वीडियो को पुस्ट करिए और मुझे इसका आंसर कमेंट बाक्स में बताएगा जहां पर क्या लिखा है ही दिया है आर एच आरे के एक आइक तो यहां पर आपको एक चीज़ दिख रही होगी कि जितने भी लेटर है एक दो तीन चार पांच लेटर है तो पांच कूड़ है एक दो तीन चार पांच यानि कि इन में क्या किया गया है गुड़ा भाग करकर ही इस कोशन को बनाया गया है तो 18 दूनी कितने 36 होते हैं वन करेंगे तो भी दो आएंगे 11 दूनी 22, 8 दूनी 16 और 9 दूनी 18 तो इस पिरकार से इस जो है option ये code जो है वो बनाया गया है इसी से हम क्या बनाते हैं मंजू नाम का जो code है वो बनाते हैं ठीक है M मतलब कितना 13, A मतलब 1, N मतलब 14 और J मतलब 15 और U मतलब कितना होता है जली समगे कमेंट करतेंगे 21 होता है अब सभी में 2 का into करेंगे सभी जगा पर 13 दूनी कितने होते हैं 26 ओके 1 का 2 होगा 14 दूनी कितने होंगे 28 होंगे मारे 28, 26, 2, 28 ओके 26, 2, 28 और अच्छा यहाप अच्छा जे को अच्छा यह है जो है मैंने 15 कर दिया, sorry for that यह जो होता है वो 10 होता है, ओ जो होता है वो 15 होता है, sorry for that तो यहापर तो 20 आएगा, यह बिल्कुँ सही है हमारा आंसर, option number B क्या आएगा option number B is the correct answer, यह आएगा आपका 26, 2, 28, 20, 42, option number B is the correct answer, चले, अगले question के और देखते हैं, क्या question दिया है, question दिया है, sections को जो है इस पिरकार की भाशा में लिखा गया है, तो tell way, tell wise को कैसे लिखेंगे, tell wise को कैसे लिखेंगे, तो पहले तो if, आपको क्या कर लेना है यह section को लिख लीजे, क्या लिखा है भी है, s, a, n, c, t, i, o, n, तो यहाँ पर क्या है, elimination का भी use कर सकते हैं, नहीं करना, elimination का जो इस कोई दिक्कत नहीं, आप जो है, method से मैं करा रहा हूँ, उससे करिए, आप जब भी practice करेंगे, यह speed जो है, exam अगर practice करेंगे, तो हर एक speed जो होड़ी से बढ़ेगी, तीसरा question किया, थोड़ी बढ़ेगी, जब भी आप practice करेंगे, speed हमेशा increase होगी, पिछले वाले question से, ओके, चले, तो दिखेंगे, s को हम 19 बोलते हैं, a को 1 बोलते है, n को हम केतना बोलते है, 14, c को 3, ok, 3, b को 20, i को 9, ok, o को हम 10, ok, 15 बोलते हैं, और य 2 बनाया है, h बनाया है, p बनाया है, और m बनाया है, ok, आप देखेंगे, यहाँ पर t कितना होता है, 20 होता है, z कितना होता है, 26 होता है, ok, यहाँ पर कितना होता है, यह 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 कितना होता माइनस वन प्लस वन माइनस वन ओके ये जो है आगे तक चला जा रहा है इसी की ती चीश पर हम जो है इस कोशन कम्प्लीट करेंगे जो आप्शन आपको दिया हुआ है ठीक है चलिए इसको करेंगे क्या लेखा है हमारे पस T E L E V I S E देखिए कोशन को पूरा करने की जुरत भी नहीं होती है आप चाहे तो स्टार्टिंग की दो कर ले और लास्ट की दो कर ले क्या करें स्टार्टिंग की दो कर ले और लास्ट की दो कर ले तो इससे भी आप पता कर सकते हैं क्योंकि स्टार्टिंग में भले यहाँ पर देखिए UD है, यहाँ पर भी UD है SF है, SF है, लेकिन सभी में अगर आप देखें, तो यह last वाला जो है, वो अलग-अलग है last वाला अलग है, तो मैं इसको कैसे करूँगा, सिर्फ last वाला कर लूँगा दो, और आपका अंसर आजाएगा, देखें, यहाँ पर क्या करेंगे, जली समझे बताएंगे, प्लस होगा या माइनस होगा, कमेंट कर देंगे यहाँ पर प्लस होगा, यहाँ पर 1 प्लस है, यहाँ पर माइनस है फिर प्लस है, फिर माइनस है, फिर प्लस है, फिर टी आएगा और E में माइनस 1 कर देंगे 5 में से माइनस कर देंगे तो D आएगा तो option number हमारा first हो जाएगा क्या हो जाएगा option number first हमारा हो जाएगा बहुत ही simple concept है इसको कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है इसको भी आप जाकर देख सकते हैं UDM sorry UDM करके आप इस question कर सकते हैं बिलकुँ simple है यह हमने तुरंट कर लिया क्यों कर पाया क्योंकि option से ही आपने करा पूरा question solve करने की ज़रूत नहीं है आदा question या पीछे आगे वाला option से भी create कर सकते हैं अगले question क्यों बढ़ते हैं अब यह question जो है वो जहर question कहते हैं इन question को और जहर question करने के लिए थोड़ा समय जो चाहिए अभी मैं आपको समझाने के लिए थोड़ा आराम आराम से समझाओंगा बाकी अभी देखेंगे question में क्या लेका है your attention please को लिखा है इन्होंने ये करके ठीक है और kind attention को करके लिखा है ऐसे please attention करके लिखा है please pay attention करके इस परकार लिखा है हर एक word का हर एक letter का जो है specific खुद का ही letter का नहीं कहूंगा word का जो है एक word जो है दिया हुआ है password दिया हुआ कैसे एक password दिया हुआ है तो मैं इस line को A, B और C में जो है denote कर लेता हूँ ठीक है और हमें निकालना क्या है पे जो है अखेला वर्ड जो है कैसे हम लेकर आएंगे अगर फर्स्ट वाले आपको क्या करना है आपको या तो पे वाला देख लेना है पे कहां पर दिया है आपका थर्ड वाले में यानि की C वाले option में दिया है और इससे match खाता हुआ और भी कहां दिया हुआ है हम पहला और तीसरा ले सकते है या फिर आप ऐसा ना करके एक काम कर सकते हैं पहला लीजिए क्या लीजिएगा पहला लीजिए आप एक चीछ देख सकते हैं अटेंशन जो है देखिए यह option A जैसे मैंने कहा A है A में attention के लिए A double T बना देता हूँ attention के लिए एक है A हो गया और attention कहां पर दिया है B में भी दिया है और C में दिया है यानि की तीनों में यानि all में सभी में all है attention का जो है वो क्या होगा attention का सभी में same दिया हुआ है देख सकते हैं P-U-W P-U-W नहीं Z-U-W Z-U-W सभी में दिया है यानि की Z-U-W जो होगा वो क्या होगा Z-U-W जो होगा वो attention होगा Z-U-W यह attention होगा Z-U-W जो है वो attention हमारा आ गया अब हम क्या करेंगी हमें attention यहां से मिल गया अब हमें please यह please काई काई किस किस में दिया है please किस किस में दिया है please दिये आप तो एक तो third में c वाले में और एक दिया first में तो यहां पर देखेंगे हमें please में यहां पर option में से क्या क्या दिया है एक तो p-u-w दिया है और यह दिया है तो यह प्लीस का कर हम बात करें यह प्लीस की है ऐसा P, L, E बना ली मैंने तो P, U, W जो है क्या हो गया P, U, W हमारा प्लीस हो गया ठीक है अब आपको यहाँ पर पता चल गया P, U, W यहाँ से निकल गया इस वाले में से P, U, W निकल गया यहाँ पर क्या वचा है? P वचा है, तो इसका आंसर होगा R, U, W, क्या होगा? R, U, W हमारे पास आंसर आएगा क्या होगा? P का आंसर जो है R, U, W हमारे पास आएगा इस परकार से इस Qoshen करना है मैंने फिर भी देख जिद थुरा सा आराम से Qoshen कराया एक बार फिर से अभी कोशिन आएंगे तो फिर इसी फिरकार कोशिन जो है इसमें बहुत सारे हैं वो आपको करने के लिए मिलेंगे कोई दिक्कत नहीं अभी समझ में नहीं आया आगे आपको और भी अच्छे से समझाहो और अच्छे से अभी आएगे, जितना प्राक्टिस करेंगे, उतना अच्छे से आता चला जाएगा, ओके, चले, कोशन दिया है, PEN को 17717 लिखा गया है, तो CEF को कैसे लिखा जाएगा, ओके, बहुत बड़िया, ठीक है, करिए, PEN, अच्छा, कलर चेंज कर ले थे, PEN दिया 16 को अगर मैं 1 प्लस करूँ, तो 17 लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ, अगर मैं 5 में 2 प्लस करूँ, तो 7 हो जाएगे, अगर मैं 14 में 3 प्लस करूँ, तो कितने जाएगे, आपके 17 हो जाएगे, यानि कि यहाँ पर 1 प्लस, 2 प्लस, और 3 प्लस वाला कॉंसेप्ट चल रहा ह तो सी प्रकार सी एपी में आप क्या करिए वन प्लस टू प्लस और थ्री प्लस वाला कॉंसेप्ट कर सकते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर थ्री था थ्री में करेंगे फॉर तो डी आएगा अचा डी नहीं आएगा, सुरी हैं पर एक चीज़ रदियान देखें नंबर्स दी हुएं, क्या दी होएं नंबर्स दी हैं तो नंबर्स दी हैं, 4 आएगा, यहाँ पर 13 आएगा, यहाँ पर 16 होता है तो 19 आएगा, 4, 3, 4, 3, 1, 9 4, 3, 1, 9 option नमबर C, 4, 3, 1, 9 option अगर आपको code जो है ABCD में ही दिया होता तो D आता, C आता ओके, और 19 में क्या आता S आता, ठीक है नहीं दिया है तो कोई जरुत नहीं है जो दिया है वो option में से हमने कर लिया ओके चले, आगे बढ़ेंगे वीडियो अच्छे लग रही है, पसंदा रहा है वो क्या लिखा जाएगा पहले तो लिख लीजेगा S U S O U P इस यह है 19 हमारा यह हमारा 15 है यह हमारा 21 है यह हमारा 16 है इसको लिखा गया T N B O ठीक है T को 20 बोलते हैं N को कितना बोलते हैं भई 14 बोलते हैं ओके और यहाँ पर B को 22 बोलते हैं और O के 15 बोलते हैं यानि कि पिलस 1 है हमारे पास फिर माइनस 1 है फिर पिलस 1 है फिर माइनस 1 है ठीक है यही है B O W L ठीक है 2 15 ओके W तो क्या बोलते हैं यह लिख से कमेंट करेंगे ओके तो यह है 23 मैंने बताया था कैसे करना है कैसे नहीं करना है सारे ट्रिक्स मैं समझा चुका हूँ तो जाकर एक बार फर्स्ट वीडियो देख लीजेगा ट्रिक भी आपको समझने आएगा इसमें प्लस वन करना है तीन पर सी आता है इसमें प्लस टू करना है 15, 17, 17 पर क्या आता है लिसे कमेंट करेंगे क्यों आता है 17 पर क्या आता है आपका अच्छा एक मिट डुगिएगा इसमें प्लस वन अच्छा मैंने क्या कर दिये हैं आपर अच्छा प्लस वन माइनस वन है माइनस वन करना है तो चौधा आएगा ना भई तो चौधा आएगा तो कितना 24 होगा 24 पर x है तो cnx के option number d यह मैं बहुत कम speed से आपको बता रहा हूँ बहुत slow slow आपको question करवा रहा हूँ तो आपको करना क्या है आराम समझते रहना है कोशन को लगाते रहना है और कमेंट करते रहना है कोशन किया दिया है टेक दिक्स वैक्सीन को 892 लिखा गया है वैक्सीन प्रोटेक्ट अस को लिखा गया है 263 और टेक अस सेफ को लिखा गया है 593 तो safe vaccine को क्या लिखा जाएगा comment कर दीजेगा क्या लिखा जाएगा बहुत अच्छा कोशन है comment कर दीजेगा इसे भी आप ABCD में कर सकते हैं ABCD से माल लेज़े इसको मैंने A वोला, इसको मैंने B वोला, और इस वाले को मैंने C वोला, ठीक है अब एक चीब देगा common क्या क्या रहा है हमें निकालना क्या है, safe निकालना है तो मैं क्या करता हूँ, safe जो है safe vaccine निकालना में safe जो हमें इसमें दिया हुआ है तो हम क्या करते है, take इसमें दिया है है ना, और take हमें इसमें दिया है, ठीक है तो take दिया है आप देखिएगा इसमें भी take में यहाँ पर देखी common क्या दिया है take में यहाँ पर common दिया है do तो take को हमने क्या कर लिया take को हमने बोल दिया do ठीक है अब देखी common आप किस-किस में common और दिया है इसमें common दिया है us इसमें भी common दिया है us इसमें जो दूसरा वाला जो है यहाँ पर देख सकते हैं इसमें देखी common क्या है इसमें three common है इसमें भी three common है तो you as us मतलब ये भी हमने three common ले लिया क्या ले लिया three common ले लिया हैना us common हो गया अब देखिए का हमें चाहिए क्या क्या हमें चाहिए एक तो वैक्सीन चाहिए और एक सेफ चाहिए हमें मिल गया अस और टेक मिल गया अस और टेक मिल गया तो सेफ क्या होगा सेफ जो हमें अस और टेक मिल गया सेफ क्या होगा हमारे पास सेफ जो होगा वो होगा हमारे पास 5 क्या होगा 5 अब देखे एक 5 तो यहां दिया हुआ है एक 5 C में दिया हुआ है एक 5 A में दिया है एक 5 दिया है C में तो यह दोनों में से एक हमारा आंसर हो सकता है क्या हो सकता है दोनों में से एक हमारा आंसर होता है लेकिन अभी पता नहीं हमें क्या होगा क्योंकि हमें vaccine रह गया है तो vaccine जो है अगर रह गया है तो हमारे पास vaccine कहाँ पर एक तो पहले वाले vaccine है और दूसरे वाले vaccine है पहले वाले vaccine में देखिएंगे क्या common है और दूसरे वाले vaccine में यहाँ पर क्या common है पहले वाले में देखिएगा है यहाँ पर क्या दिया है यहाँ उजा है आपका, दूसरे वाले में क्या दिया है आपका, 2, 6, 3, 8, 9, 2, और यहाँ, अच्छा एक मिट, 8, 9, 2, और, अच्छा यह यह जब वैक्सिन, एक मिट रुख जएगा, हमें कुछ ना कुछ यहाँ पर गड़वड हुआ है ओके अच्छा यहां पर गड़वड क्या हुआ है एक मिट के लिए रुख ज़िएगा देखी मैंने इस पिरकार से इसलिए लिखा इस कोशिन को क्योंकि आपको सभी से समझ में आ है तो मैं क्या कर लेता हूँ इसको A बोल देता हूँ इससे स्टेटमेंट को C बोल देता हूँ स्टेटमेंट को मैंने अलग-अलग बोल दिया है अगर मैं जो स्टेटमेंट B और A लेता हूँ क्या लेता हूँ B और A लेता हूँ दोनों में common क्या है ये वाला आपका B है और ये वाला A है तो common क्या है vaccine क्या दिख रहा है vaccine common आपको दिख रहा है vaccine common दिख रहा है इसको मैं थोड़ा से जो है इसको उटा देता हूँ भै यह देखे आपको ने, ठीक है, तो यह common आपको देख रहा है, ठीक है, क्या देख रहा है, आपको common vaccine देख रहा है, यह vaccine, अब इसमें common क्या देख रहा है, यह दियान दीजिएगा, vaccine देख रहा है, तो vaccine के लिए मैं B, A, C बना देता हूँ, तो यहाँ पर हमें 9 common देख रहा है तो common देख रहा है, इसमें 2 common देख रहा है, इसमें 2 common देख रहा है, तो 2 common हो गया, ठीक है, हो गया, हमें vaccine चाहिए था, हमें vaccine जो है 2 आ गया, यानि कि एक तो 2 letter आएगा, एक तो 2 letter आएगा, है ना, अब हमें save चाहिए, क्या चाहिए हमें save चाहिए, एक तो save जो है C option में है, और एक सेफ जो है आपका सोरी सेफ जो है यहीं पर है मत और कहीं पर सेफ है नहीं है ठीक है सेफ यहीं पर है सेफ और कहीं है नहीं है तो अभी सेफ को छोड़ दिये सेफ हमने जो है भी छोड़ दिया भई ठीक है ओके यहां पर ने छोड़ दिया इसको ठीक है अब कॉमन और और कहां कहां पर चलिए तहीं कर दीजेगा देखिए कोशिन में आपको सिखाने कोईस कर रहा है अब देखिए टेक हमारे पास यहाँ पर दिया है C में common में देख रहा हूँ और A में दिया है यह टेक जो हमें C में दिया है और A में दिया है तो A और C में हमारे पास क्या क्या common है एक तो हमारे पास यहाँ पर दो common है अब देखिएगा यह थर्ड वाला जो दिया हुआ हमें टेक मिल गया सेफ मिल गया अब हमारे पास यहाँ पर टेक हो गया और सेफ हमारे पास यहाँ पर बचाओ टेक मतलब यहाँ पर 9 निकल गया यह 9 यहाँ से निकल गया अब अगर हम बात करें हमारे पास दो लेटर बची है क्या बची है दो लेटर तो हम क्या करते हैं बी और सी ले लेते हैं याटर कौन से ले लेते हैं हमारे जो जो स्टेटमने बी और से ले लेते हैं अगर बी की बात करें और स्वी की बात करें तो इनमें कॉमन क्या है अस है 52 होगा या 25 आंसर होगा तो यह कोशिन जो इस पिरकार से मैंने जो बताया हूँ इस पिरकार से आप एक्जाम में कर सकते हैं बाकी और भी अच्छे से आगे आप प्रैक्टिस करेंगे तो भी और भी अच्छे होते चले जाएंगे ठीक है चली ओके तो यहाँ पर जो आंसर होगा अब होगा आपका 25 या 52 दोनों में से कोई भी हो सकता है कोई दिकत नहीं है चली अगले कोशिन के और बढ़ते है कोशिन दिया है सॉल्ट को 16 के रूप में लिखा गया है पिकल को 36 लिखा गया है तो प्रोसेस अचि है अचि यह प्रेसर्वर को क्या लिखा जाएगा वो आपसे पूचा गया इसको क्या लिखा जाएगा चली कमेंट कर दीजेगा मुझे आजसे दीजे कमेंट करेंगे क्या लिखा जाएगा बहुत ही बढ़िया जो है concept है इसमें ज्यादा दिखकत नहीं है अब आप एक चीद देखिएगा अगर इसमें जोड़ा घटाया गया है अगर मैं इसमें जोडता हूँ तो 19 को जोड़ूंगा इसको जोड़ूंगा तो 20 हो जाएगा 16 से जादा है तो यह हो नहीं सकता मेरे पास माइनस भी करूँगा तो मैं देखूँगा और इसको मैं क्या कर लूँ 20 कर लूँ तो L बचेगा 12 बच जाएगा कोई मतलब नहीं है तो इन में भी कोई मतलब नहीं माइनस प्लस करने थे तो अगर उल्टा भी लिखूँँ तो उल्टे से में भी बहुत बड़ा पहुच जाएगा क्योंकि हमारे पास T20 है L 12 है तो 15 आएगा फिर यहां से 12 20 साथ आएगा फिर 19 में से गट आएगे फिर हमारे पास उल्टा जहाँ पर बड़ा हो जाएगा ठीक है तो एक चीश दिख रही होगी कि यह 36 से 16 है आपको एक चीश दिख रही होगी कि यह कितने लेटर है सॉल्ट में कितने लेटर है 4 लेटर है कितने हैं 4 लेटर है और 4 का इंटू में 4 में किया लेटर सा एक लेटर कितने हैं उनको इंटू करा फ्रेजरवर यह भी दिया है यह भी लेटर है आप गिंती कर लीजे मैं इनको लिख रहा हूँ इसको गिंती कर लीजे अब तक कितने है इसको गिंती कर लीजे यह कितने है यह आप एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा 12 12 का x 12 का square कर लेता हूँ 144 है option number one क्या हैगा option number one is the correct answer चलिए next question दिखेंगे हमारे पास क्या दिया है forest को ये लिखा गया है कुछ man group को कुछ all लिखा गया है तो rent kins rate इस पिरकार के word को क्या लिखा जाएगा जल्ली से comment करेंगे इस question को बहुत ही बढ़िया question है comment करेंगा आपको एक चीद देख रहे होगी forest लिखा है देखे question को analysis करने की बहुत जरूरत है आपको m लिखा गया है इसको forest को सरी यहाँ पर m नहीं है फैले जो है ये वाला तो लिख लें g लिखा गया है फिर इसको u लिखा गया है फिर को s लिखा गया इसको i लिखा गया है इसको t लिखा गया है इसको u लिखा गया है देखे कर g के बाद f के बाद g आता है o के बाद u आता है r के बाद s आता है e के बाद i आता है s के बाद t आता है t के बाद u आता है यहीं से पता चल गया कि सभी में 1 प्लस हो रहा है क्या हो रहा है सभी में 1 प्लस हो रहा है क्या हो रहा है कि सभी 1 प्लस यहाँ पर एक जो और दिक्कत हो रही है कि सभी में 1 प्लस हो रहा है अगर आप सोचेंगे तो यह गलत बात है गलत है बताये तो क्या है आपको forest मैं आपको बतायता हूँ बहुत ज़दा important चीज है आपको एक और चीज बतायता हूँ आप देखेंगे देखेगा F के बाद G आया ठीक है तो ये जो है 6 है ये 7 है बिल्को सही के भी मैंने बोला कि ये बिल्कुष सही है कि ये जो है 1+, हो रहा है लेकिन O के बाद U آया O तो आपका पंद्रव है U जो है 21 है तो 1+, कहां सहुआ नहीं होगा R के बाद S आया क्या दी दिया SI क्या E क्या 5 है और I क्या 9 है हो सकता है 1+, नहीं हो रहा है S के बाद क्या T है तो बिलकुल U के बाद क्या है U के बाद क्या है T का उल्टा U है यह दिया हुआ T 20 पे आता है और U 21 पे आता है यह 1 प्लस यह भी 1 प्लस लेकिन यह 1 प्लस नहीं है आपको देख रहा हुआ और यह 1 प्लस नहीं है तो दो चीज़ देख रही है जो बन प्लस नहीं है बाकी सब बन प्लस आपको देख रहे है अब आप एक चीज़ देखेगा मुझे ये E और ये O क्या है चलिए देगा ये वाविल है क्या है ये वाविल है तो वाविल कौन से होते हैं A, I, O, U A, E, I, O, E ये पांच जो है क्या होते हैं वाविल होते हैं अगर O आया O के बाद जो next जो आता है O के बाद जो next वाविल आता है वो आता ये 1 प्लस हुआ या नही हुआ बिलकौल हुआ अगर E आता है E के बाद जो वाविल आ रहा है वो next वाविल आ रहा है तो यहाँ पर हमें पता चल गया कि consonant के बाद consonant आ रहा है ओके और वो consonant one plus में आ रहा है और वाविल के बाद में वाविल ही आ रहा है जो कि उसका next जो है वाविल आ रहा है ठीक है तो यह जो है ध्यान लखने वाली बात है important ची है तो हम इसको कर देते हैं बहुत साथ स्ट्वेंट जो है मैंने पहले वाले जो तरीखा था उससे जो है करने भिड़ गया होंगे जो कि बहुत गलत था जो मैंने कर रही इसलिए था कि आप जो है इनको करें और करके देखें गबार जब तक करकर नहीं देखेंगे आप जो है ढूंते ही रहेंगे क्या हो रहा है इस कोशन में क्या नहीं हो रहा है और एकजाम में कोशन को गलत बता देए कैश्ट्रेंट यही बोलते हैं कि कोशन गलत है इसका यह कॉंसोननट है तो प्लस वन कर लिजएगा S हो जाएगा यह E है मैं लिख लेता हूँ आपका बहुत A, E, I, O, U यह होते हैं अब next क्या आएगा आई आएगा इसका तो I लिख दीजे अब option में लिखेगा S, I, S, I कहां लिखा है तो यहां पर S, I नहीं लिखा यहां पर S, I नहीं लिखा यह दोनों कार्ड दीजे यह दोनों कार्ड दीजे अब देखिए या तो option बनोगा या option D होगा तो आप क्या करिए यह दोनों कर गी यह हां पर जादेगा इसमें S के बाद T के बाद क्या आगा S, T, U, I एगा E के बाद क्या आगा I आएगा तो जिसमें U, I लास्ट में देखाओ U, I भैसाब U, I दोनों में लिखाए है क्या लिखाए है U, I दोनों में लिखाए तो कोई दिक्रत ने A का कर लिजिए A की E होगी A की E होगी A यहाँ पर देख रहा है नहीं देख रहा है तो ये भी गलत ये भी गलत option number one इसको आप ऐसे भी कर सकते हैं ज्यादा पूरा total follow करने की ज़रूत नहीं है यही हमारा answer है आप चाहें तो I के बाद क्या आएगा I के बाद देखी consonant में I के बाद हो आएगा N के बाद क्या आएगा N के बाद फिर से यहाँ पर O आएगा C के बाद क्या आएगा C के बाद D आएगा एक जो है गौवल है तो E आएगा R S आएगा M O आएगा तो मिला लीजे यही आएगा आगे नहीं आगे तो इस पिरकार भी कर सकते हैं कोशन को या फिर आप 100 ट्रिक लगाईए जाने कि आदा कोशन सॉल्व करिए आदे की ज़रुत है नहीं हमें ठीक है अगले कोशन क्यों है निश्चित कोई भाशा है इसमें पटेटो को 32, 30, 40 ये तो बिल्कुल सिंपल है करिएगा कमेंट करेंगे इस कोशन को जल्ली करिएगा पी जो होता है वो क्या होता है आपका 16 होता है 16, 32, 32 हो गया ठीक है उसके बाद ही जो है आपका टी कितना होता है 20 पर होता है 20 पर होता है ओकी वो सरी ओ जो है 10 पर होता है तो 20 हो गया सरी 15 पर होता है तो 30 हो गया, सरी 15 पूता 30 हो गया और T जो है कितने पर होता है आपका 20 पर तो 40 हो गया यानि 2 का into हो रहा है बिल्कों simple, very easy question चलिए इसको करी जली से तो radish हमें करना है, radish हो के चलिए, बताइएगा radish का क्या होगा कमेंट कर दीजे, radish का answer क्या होने वाला है r मतलब r मतलब कितना जली से तहएगा r मतलब 18, 18, 22, 36 किसमें दिया है, 36 ये नहीं है, ये नहीं है option number b, a, c हो सकते है a का दुगना 2 है तो ये पहला ही answer हमारा होगा क्या होगा, पहला ही होगा जरूरी नहीं है, देखिए, हम मैंने देखिए ये वाला solve नहीं करा, इससे मेरा मतलब ही नहीं है, मुझे पहले ही से pattern का पता चल गया, तो मैं दूसरे को करकर pattern को मेरा समय जो है ब्यार्तक्यों करूँ, मुझे तो स्रेपोसिब answer से मतलब है, और मेरे को नहीं 18 नहीं, ठीक है और यहाँ पर учाट अंवराल नहीं украї नहीं है यहाँ आपका कितनी हाँ पर यह थोड़ा सा जो अंचाई यहाँ पर code जो थोड़ा सा गलत लेखा है ha Freddy for that code जो है आपर गलत लेखा 18 ohh 11 और ठीश पिर आएका और यही अपका correct answer होगा थोड़ सा ध्यान से देखकर कोशन करें आखला कोशन स्क्रीन पर यह कोशन दो वार तीसी वार कोशन आया इसी बिरकार का तो जल्ली से comment करें A, B, C, D में इसको बाट लीजे comment करेंगे यह है A, यह है B, यह है C अब हमें कह चाहिए this is fictional तो this कहाँ पर देख रहा है अच्छा पहले तो सबी में क्या comment देख रहा is common देख रहा है सबी में A, B, C में अगर मैं A, B और C में तीनों में अगर मैं common लो तो मझे is common देख रहा है तो मेंने इस ही common ले लिया इस common दिख रहा है तीनों में is common दिख रहा है नहीं दिख रहा है तो यहाँ पर common क्या है c u z c u z और c u z तो c u z जो है मेरा क्या होगा is होगा c u z अब आपको और क्या चाहिए fictional चाहिए fictional तृप एक में दिया है दू में नहीं दिया है एक ही में दिया है fictional और किसी में नहीं दिया है तो आप अभी उससे छोड़ दीजेगा अब fact मुझे option A में दिया है fact कहां दिया है जली से comment कर दीजेगा fact दिया है मुझे A में और B में option number A और B में fact ओके तो fact बराबर क्या होगा आप देखिएगा इसमें अगर fact दिया है fact में देखी यह तो गया C U Z इसे अटाइए और option 1 दिया है तो इसमें देखिए दोनों में comment कह दिया है R U Z R U Z R U Z ठीक है तो यह R U Z हो गया अब हमें चाहिए क्या भाईया चाहिए हमें this is fictional ठीक है this is fictional तो this is fictional में आप एक चीद देखिएगा मुझे आगर मुझे कैसी है this is fictional इसका बता मुझे चल गया इसका मुझे अच्छा इसमें option नहीं दिये मैंने sorry for that कोई दिक्रत नहीं option नहीं दिये आगर नहीं दिये है तो कोई problem नहीं है मैं बो चीज लगाना भूल गया sorry for that अच्छा इस मुझे मिल गया fictional मुझे निकालना है तो यहाँ पर देखिएगे दो तो निकली गया अब एक चीद देखेगा मुझे यह second बाला option बाला जो दिया इसमें this is fictional लिखा है तो इसमें option दो गए तो fictional का जो fictional जो आएगा क्या का मैं fictional को इससे लिख देता है f e तो यह होगा g u z यह g z होगा तो हमेरे पास क्या होगा this this का पता लगाना है this कहां से आगए आप देखिएगा यह जो हमारा fact भी में निकाल दिया is भी निकाल दिया तो d u आपका this जो आएगा वो क्या आएगा this आएगा आपका यह आपका d u z यह आगया तो हमें क्या हमारे पास क्या code था हमारे पास this this का आगे हमारे पास यह वाला है आपर लिख रहा हूँ this का आगे हमारे आपका d u z is का हमारे पास c u z और fictional का हमारे पास यह रहा डी यूजएड सी यूजएड डी यूजएड सरी डी यूजएड सी यूजएड और जी यूजएड यह हमारा answer होगा यह हमारा उत्तर होगा option आपको नहीं दिया है sorry for that अगले question में option बता दो अगले question दिया है option बताएंगे comment कर देंगे option में दे था हूँ इसमें option मैंने नहीं दिये sorry for that में option बूल गया हूँ यहाँ पर लिख लीजएगा 135 120 1500 या 160 यह 4 option दिये है comment कर दीजए क्या होगा onion को 201 बूला गया है potato को 261 बूला गया है comment करेंगे अब यहाँ पर कुछ घटा बड़ा वाला जो है नियम चल ला है घटाना बड़ाना वाला जो है नियम चलेगा तो onion में O N लिख लेते हैं भई आपको थोड़ा सहुलेत हो जाएगी मैं तो डारेक्ट करता बैसे onion को क्या लिखेंगे आग O को 15 N कितना 14 I 9 फिर से 15 फिर से 14 आप एक चीज़ देखें 15 पंदादोने 30 और पंदादी 45 पंदादी 45 पंदादी 45 पंदादी 60 60 और दोस से ले लिजेगा 60 यह कितना बचेगा दोस को दे दिया तो 7 बचेगा 60 60 66 हो गया क्यों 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 अगर sure हैं, तो mango को direct करें, sure हैं, तो direct करके देखिए, अगर answer मिलता है, तो वही होगा, okay, mango, देखिए, मैं कहूंगा, कि इसको आप करके मत देखिए, ये सिर्व सिर्व आपके time waste करने के लिए दिया गया है, अगर आप बिल्कुष sure हैं, कि यही pattern follow हो रहा है, तो question को करके clear, M मतलब 13, ये 1, ये 14, ये 7, ये 15, ये दुखिए, ये ये वाला, ये 15, और ये 15, आपका 30, और 15, 45, इससे दो ले लिए 45, और 5 कितने, 50, 50, और 3 कितने आपके 1.500, option में 1.500 दिया था के नहीं दिया था, बिल्कुल दिया था, आपका answer होगा option number, जो भी आपको ABCD में दिया ठीक है, चलिए, अगले कोशिन के और बढ़ती है, कोशिन दिया है, अच्छा, FLSK, अच्छा, कुछ बन नहीं रहा भई, इस परकार, तो, टूर का, टूट्स का क्या होगा, ये आपसे बोला है, चलिए, कोई दिक्कत नहीं, लिख लीजेगा, F, L, A, S, K, ठीक है, कितना ह है, F को बोलते है, 6, इसको बोलते है, 12, इसको बोलते है, इसको बोलते है, 19, इसको बोलते है, 11, लिखा क्या गया है, इसे, I लिखा गया है, P लिखा गया है, F लिखा गया है, Y लिखा गया है, और R लिखा गया है, स्टार्टिंग के पहले और दूसरे आप चेक कर लीजे, बाखी कोई का ज़रुत नहीं है कि चेक करने की ज़रुत नहीं है चाहें चेक करिएगा I को 9 लिखते हैं तो 9 मतलब 2 प्लस किया है इसको कितना बोलते हैं 16 यानि कि कितना प्लस किया गया है 9 मतलब 3 को प्लस किया गया है तो यहां पर क्या प्लस किया गया है 12 से सीधर डारेक्ट 4 किया गया है और लास्ट के आप इसको देखे मैं देखे कोई दिक्कत नहीं मैं लास्ट का देख लेता हूँ लास्ट का क्या गया गया है 18 है तो यहां से डारेक्ट 7 लिख दिया याने कि 3, 4, यहाँ पर 5, यहाँ पर 6 नहीं माने तो करके देख लीजे मैं एकची गारंटी देता हूँ, यही पैटन है क्यों हो पैटन है? क्योंकि क्या आप पूरा टूटल स्वाल्व करते हैं टाइम कंजूम करते हैं और वो यही चाहता है पेपर वाला के आप टाइम कंजूम करें कम कटेमट करें, देखी कुशन मैं यही बोलता की ज़ए तफ आते हैं वो आते हैं moderate तो moderate कैसे आते हैं वो आपको देख रहा होगा तो चलिए करेंगे इस कोशन को क्या दिया है T O U R S 20 है 20 मैं सभसे पहले कितना प्लस किया गया था तीन प्लस किया गया चार प्लस किया गया लिख देता हूं पांच प्लस किया गया छे प्लस किया गया और साथ प्लस किया गया आप्शन में देखिएगा टी को बीस बोलते हैं इसको क्या बोलेंगे यह है पंदरा इसको 21 यह 18 है और यह 19 है प्लस करिए इसमें यह हो जाएगा T में 23 यानि की आपका 23 यानि की W 15 में 4 को प्लस करेंगे 15-4, 19 यानि की S 21 में 5 को यानि 26 यानि की Z R में 16 में यानि 22 22 मतलब 24 24 मतलब आपका X उसमें करेंगे तो यह आपका आएगा 26, 26 मतलब Z तो यह option देखिए कहा दिया है W, मैं इसको उठा देता हूँ यह जो हम उठा देता हूँ WS, मैं चाहता तो इसको आदा भी कर सकता था लेकिन आपके लिए मैंने कहरा है है WS, Z, यह option number C, चाहते तो हम option पहले 2 और last का 1 भी कर सकते थे पहले 2, last का 1 भी कर सकते थे starting के 2 करने के जरूत बीच में के 2 करने के जरूत हमें थी नहीं बाकी आप यहाँ पर check out भी कर सकते हैं अगला question देखिए क्या है option नहीं दिये कोई बात नहीं option नहीं दिये मैंने इस solution करके देखिए यह बिना option के क्या answer है चलिए A, B, C, D में फिर से आपको करना है क्या करना A, B, C, D में इसको A बोला मैंने इसको बोला B, इसको बोला C है ना हमें चाहिए who अब देखिए who कहां पर है who option number आपका सिर्फ इसमे है करिए चाहे नहीं, कोई दिकत नहीं आपको जो करना है, वो कर सकते है तो मैंने B और C ले लिया पहले B और C ले लिया B और C में क्या है common देखिए B और C में common IS क्या IS common है इस कहाँ पर common है भाई is जू है आपर ven क्या common है ven इस मतलब ven हो गया ven हो गया टीक है अब मैंने a और b ले लिया a और b में क्या कै common है पहला a और b a और b में क्या common है first common है first common है first common है तो A और B में देखिएगा first common है यहा से तो B, E, N तो हमारा होगी गे ए थोग में ये B, E, N दोनों में common ले रिया आप देखें first और second में क्या यानि A और B में आप देखेंगे यहा पर क्या common है यहा पर first common है first में यापर क्या लिखा o Kan होगा तो क्या होगा के अण होगा ठीक है तो के अन आ गया अब हमारे पास डबलू का देखी यहाँ पर first हो गया अब c option में देखिए यह c option में एक तो आपको first का भी value मिल गया इस का भी मिल गया बचा क्या z en क्या बचा z en क्या बचा z en तो Z-A-N बच्छा है तो यहाँ पर हमरा answer लोगा Z-A-N फू बरावर Z-A-N option आएगा Z-A-N चलिए अगले question के और बढ़ते हैं क्या है देखिएगा मानिया बरावर लिखा है आपको proud बरावर लिखा है और donkey बरावर आपको बताना है कमेंट करेंगे जल्ली सवानसर दीजेगा कमेंट करेंगे option number आपको दिये हुए है कमेंट कर दीए देखिए M-A-N-I-A M कितने पे रहोई M जो है आपका सभी को पता है 13 यह 1 यह 14 यह 9 क्या लिखा गया है N लिखा गया है Z लिखा गया है O के बाद H लिखा गया है और Z लिखा गया है अगर यहां पर देखेंगे तो M के बाद यह कितना है 14 है Z मतलब यह 26 है यह 15 है यह कितना 8 है और यह कितना 26 है यही है यही है या नहीं है तो क्या हो रहा है प्लस 1 और यह माइनस 1 माइनस वन मत बुलिएंगे के माइनस वन कैसे आएगा 27 में से आप जो है 1 गटाएंगे तो 26 आएगा और 26 Z पर होता है यह बहुत दा है मैंने पहले ही फर्स्ट वीडियों बता दिया था कॉंसेप कैसे कैसे कॉंसेप कैसे लगाने है तो अब जो है एक कॉंसेप की बात नहीं करेंगे हम सिर्फ कोशिन करेंगे ठीक है चले यह चीज़ सौंज में आ गई क्या करना है प्लस वन माइनस वन हो रहा है ठीक है प्लस वन माइनस वन आपका यहाँ पर दिखाई दे रहा है प्लस वन माइनस वन दिख रहा है अच्छा प्लस वन माइनस बंग्हा है लिखनी हाँ पर, एच के बाद यहाँ पर क्या देख रहा भाया है माइनस वन देख रहा है आप एक और ची यहाँ पर देखने के लिए लग आए अच्छा यहैं एक चीज़ देखेंके एण से एन हो गया और A में यहाँ पर Z हो गया है न माइनस फन अच्छा एक और छी यहाँ पर आप रखी एक मिट और यहाँ पर हमें कुछी देखने के लिए अभी एक और छी देखेंगे हैं अभी देखेगा देखा रख जाई एक मिट एक क्या होता है इस कोशिन में बहुत ज़़ा कन्फिजन क्रेट होते हैं अगर आप ध्यान से नहीं देखेंगे कोशिन में देखेगा क्या कह दिया है जो A दिया है वो क्या है वाविल है वाविल में अगर हम देख रहे हैं तो वाविल में माइनस वन हो रहा है वाविल में देखेंगे यह आई है तो माइनस वन हो रहा है आई है तो माइनस वन हो रहा है कॉंसोनेंट है तो प्लस वन हो रहा है अगर आप देखेंगे consonant है तो plus one है bovel है तो minus one हो रहा है bovel है तो क्या हो रहा है minus one हो रहा है यह बहुत important है तो यहां से आप देखेंगे question करने कोशित करेंगे question करेंगे d हमरे पास क्या लखा न d o n e k by d क्या है consonant है plus one कर देंगे e आजाएगा o जो है क्या है o जो है आपका bovel है तो bovel में मैंने क्या बहला minus one तो o कि उसे पहले क्या आता है m n o ठीक है e आएगा अच्छा यह क्या है फिर से consonant है plus कर दीजेगा क्या आएगा आपका plus कर देंगे फिर से o आएगा ठीक है क्या आएगा जैड़ा आएगा तो e n e n o e n o अच्छा यह जो है यहाँ पर आप देखे अब अगर आप बहुत सारे स्प्रिन मुझे से बोलेंगे क्या गलत हो गया कोशन गलत है आंसर गलत है क्यों हो रहा है ऐसा देखिए यहाँ पर एक और ची बता दूँ आप्शन ही हाँ आप पर गलत दियो है अगर यह आप्शन गलत नहीं दियो होते तो हमारा आंसर यही होता मैं दावे के साथ कह सकता हूं आंसर सेम यही है इसके इलावा आंसर आप नहीं ला सकते है क्योंकि already मैंने इसको आराम से देखा है कोशन का आंसर का E N O D L Z यही आंसर होगा बाकी आप देखेंगे तो यह आंसर आपका नहीं होगा इसके इलावा आंसर है और कुछ नहीं हो सकता है यही आंसर हो सकता है ठीक है तो यह answer है option में गलत दिया है वो बात आप देख लीजेगा अगले question के वर बढ़ते हैं ठीक है चलिए बिना option के फिर से आपको question करना है जली से कर दीजेगा question को lost drink निकालना है आपको अब दिया है ABCE वाला तगड़ा question चलिए comment कर दीजे क्या है सभी में एक चीज जो है वो आपको दिख रही होगी A, B और C A, B और C available available और available ABCE ने अब लिखा नहीं है तो available के लिए A, B लिखता हूँ available के लिए available का जो code होगा वो तीनों में same होना चाहिए यह BHU यहाँ पर जो है यह जो है नहीं BHU नहीं है भया M, E, N नहीं है यहाँ पर M, E, N ठीक है J, K J, K, J, U, K J, U, K, J, U, K यह हो गया J, U, K J, U, K available का code निकाल लिए हमने आप सूच रहेंगा available का तो पूछा ही नहीं है कोई दिक्कत नहीं अगर नहीं पूछा है अभी आपको पता चलेगा मैं निकालना क्या चाहता हूँ ठीक है अब देखिएगा अगर मैं इसको देखूँ किसको देखूँ मैं अब मैं इसको देखूँ option number का पर देखूँ मैं यह देखिएगा option number मैं देख रहा हूँ आपका यह object को object दो जगार दिया है दो जगार दिया है दो जगार क्या क्या सेम दिया A, B और A, C में ठीक है तो अगर मैं object को O, B लिख दूँ कोई दिक्कत किसी को कोई दिक्कत यहाँ पर object के लिए यहाँ पर देखिएगा N, U, T और N, E, O, T यह मिल गया N, U, T ठीक है यह मिल गया मेरे पास दो चीज़े मिल गई एक तो अविलेवल मिल गई मेरे पास और object ओके तो B, G लिख देता हूं ठीक है object मिल गई दो चीज़े मिल गई अच्छा अब सभी में एक और चीज़े दिखिए क्या है here यहाँ पर है यहाँ पर भी here है तो here के लिए H, E, R लिख देता है here यहाँ पर भी है यहाँ पर भी है तो here देखिएगा B, U B, H, E, U B, H, E, U क्या लिखा है B, H, E, U B, H, E, U मिल गया मुझे अब मुझे B, H, E, U मिल गया अच्छा अब मुझे चाहिए क्या क्या लॉस्ट ड्रिंक चाहिए लॉस्ट कहां दिया है ये दिया है लॉस्ट ओके और ड्रिंक यहां पर दिया है लॉस्ट के मैंने ही हां पर देखिए हमें लॉस्ट क्या मिलेगा हमें लॉस्ट क्या मिल गया हमें जो है गरवड़ी में नहीं कर रहे हैं आराम से कर रहे हैं अब हमें क्या चाहिए अब देखी एक तो सर्च यहां दिया एक सर्च यहां दिया है है ना, तो search के लिए SE, लिख देता हूँ search के लिए search के लिए आप देखेंगा हैं यहाँ पर सीम सीम दिया है क्या कर दिया है यह सर्च के लिए दोनों सर्च हैं यह हमारा सीम दिया है, एक ची देखीगा DER अच्छा यहाँ पर है अच्छा यह option में हमने एक ची नहीं लिखा है ना एक ची यहाँ पर गुल गया है option में से लिखना ओके सी में DER लिखना यहाँ पर तो DER होगा sorry for that यह DER होगा है ना यह DER दोनों में option सिमाएगा इसलिए मैं सूच रहता है same क्यों नहीं है DER चूट गया sorry for that वो लिखने में टाइपिंग करने में तो DER जो है सर्च होगा है ना आप देखेंगे हमारे पास क्या क्या मिल गया है देखें लॉस्ट मिल गया यह मिल गया वाकी मिल गया आप ड्रिंग चाहिए हमें कैसी यह हमें ड्रिंग चाहिए तो ड्रिंग कहां पर है यह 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 यहां पर भी है और कहीं पर है क्या यह यह यहां पर भी ड्रिंग है तो ड्रिंग दोनों में है तो ड्रिंग के लिए DR ले गए ता हमें ड्रिंग क्या बनेगा हमारा L O P क्योंकि यहाँ पर भी ड्रिंक है और यहाँ पर भी L O P ड्रिंक है ठीक है यह हमें मिल गया हमें कैशी है लॉस्ट ड्रिंक लॉस्ट को हम G A N बोलते हैं और ड्रिंक को L O P बोलते हैं यह हमारा बन गया कोशन टाइम टेकन है लेकिन कोशन बहुत अच्छा है और एक्जाम में ये अच्छे अच्छे स्टुएंट नहीं कर पाते हैं इसलिए मैं बता रहा हूँ इस कोशन को A, B, C, D मान कर ही करें जिससे के आपको easy पढ़े और आप कोशन को करका हैं ठीक है चलिए बढ़ेंगे अगले कोशन की और L लुख बरावर 2, 3, 3, 0 दिया है तो आगे इसको B, A, L को दिया है और help का आपको निकालना है ठीक है ओके चलिए निकालिएगा तो देखेगा L, 2, को ओके इसका pattern समझते हैं क्या pattern है L बरावर होता है 12 और आपका यहां पर देकी 12 होता है यह 15 होता है यह भी 15 होता है यह होता है 11 लिखा क्या है 23, 30 लिखा है न अच्छा 23 कैसे बनेगा इन दोनों को जोड़ दूँ तो 20, इन दोनों को जोड़ दूँ तो 30 simple दोनों को जोड़दू तो यहाँ पर 23 बहुत simple बहुत बढ़िया help का बनाके देखते हैं बहुत पूछा हमसे इन दोनों को जोड़दीजे उपर नीचे वाले को यहाँ पर देखी मैंने क्या बोला है मैंने यह बोला इन दोनों को जोड़ दीजे और इन दोनों को जोड़ दीजे ये 5 और 12 5 और 12 कितने 17 और ये कितना 16 और 8 16 और 8 कितने होंगे 24 तो 24 और 17 कहीं पर देखा है कि 24 और 13 option number C में है देखा है option number C है बिल्कुल simple चली अगले question के बड़ते हैं बहुत simple question था बता दिया मैंने हो सकता है बहुत सार इसमें नहीं कर पाए हो कोई दिक्कत नहीं अगला question रोड़ाएंगे ये रहा देखी जितना भी question की practice करेंगे उतना सीखेंगे नहीं करेंगे देखेंगे वीडियो तो ज़्यादा math में कुछ नहीं सीख पाएंगे reasoning math दोनों की एकी बात है कि इनको देखने से कुछ नहीं होता करने से होता है और संसार में भी ऐसी होता है देखने से किसी कुछ नहीं मिलता इसको practice करना पड़ता है उसको अमल करना पड़ता है चलिए अमल करना पड़ता है अच्छा ये लिखा है इसके कुड़वासा में ये लिखा है तो आपको चाहिए ये डॉक्टर ओके लिख लेता है E S T E E M ओके चलिए 5 होता है ये 19 होता है 20 होता है 5 होता है 5 होता है कितना 13 ओके लिखा क्या गया भाई सब इसको H लिखा गया इसको B लिखा गया इसको W लिखा गया इसको H लिखा गया इसको भी H लिखा गया इसको P लिखा गया H कितना 8 है B कितना 22 है ये कितना है 23 है ये 8 है ये भी 8 है ये 16 है 13 को 16 बनाया गया तीन करा गया प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन है ना सभी में प्लस तीन बढ़िया फ्लस तीन हो गया भी है फ्लस तीन ही हो गया बहुत सिंपल डॉक्टर डॉक्टर कर दीजे पहले के दू कर लीजेगा प्लस तीन करेंगे 4 में 3 पिलस करेंगे 7 हो गा G 15 में 3 पिलस करेंगे 18 आर इसको करेंगे तो V R इसमें पिलस करेंगे 18 में 3 तो 23 23 पे 22 यु आता है G R R यू G R यह देखिएगा मिल गया करने की जुरूत नहीं पूरा कोशन कोशन मिल गया पूरा करेंगे दो option करेंगे 5 सेकंड 7 सेकंड लगाएंगे मत करिये मैं कह रहा हूँ इसको मत करिये ये 2 starting के last के 2 कर लेजे question का answer आजाए ठीक है चले अगले question के और बढ़ते है ये आपका 6218 को laptop इजा computer बोला गया है तो इसको फिर से मैं का कर लेता हूँ आपके लिए लिख देता हूँ अच्छा इसमें लिखने की जूरत नहीं है इसमें देखी simple से बजाएगा laptop is a computer देखिए और और इसको बाद 8217 ब्रावर लेगा computer is a machine अब एक चीड़ी दिखरी होगी आपको जिन laptop जो लिखा है वो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे छे लेटर हैं और छे लिखा हुआ है इसमें दो लेटर हैं दो लिखा है ए में एक लेटर एवन लिखा है computer में कितने हैं भाई साब 8 हैं तो 8 लिखा है तो बस इसे ही follow कर लिए machine में कितने हैं भाई साब machine में 1,2,3,4,5,6,7 7 है 7 है बिलकुल है machine में 7 है make में कितने 1,2,3,4,5,5 है 75 वाले 1 तो 8 दिये ये वाला 76 वाला 8 दिये 75 वाले वाला दिये machine अवर मतलब 3 अब 73 ये हो गया option number C C हो गया कि आप और कर लीजे लाइफ चार इजी मतलब चार फिर से पित्तर 344 अफशन नमबर सी सिम्पल कोशन चलिए अगर यही कोशन ना बताए जाए इस्ट्वेंट को तो इस्ट्वेंट को यह कोशन जादर टफ लगते हैं इसलिए मैं बोलता हूँ कि जहर कोशन है मैं बता रहा हूँ समझा रहा हूँ इसलिए सिम्पल रगर है नहीं तो यह कोशन बहुत जादर इस्ट्वेंट को परिशान करते हैं अगले कोशन के बढ़ते हैं यह रहा बताए चलिए इसका 61 इसका क्या होगा कमेंट कर दीजें आंसर दीजें बहुत बढ़िया कोशन है आ अब R को अगर आप लिखेंगे 18, O को लिखेंगे 15, U को लिखेंगे 21, B को लिखेंगे 2, S को लिखेंगे 19, T को लिखेंगे अच्छा अगर आप मैं प्लस कर दूं तो यह ज़्यादा बैठ जाएगा, यानि कि ज़्यादा प्लस करके नहीं होगा अगर मैं इनको उल्टा करता हूं तो भी ज्यादा बैट जाएगा टी फी बैट जाएगा एस फिर भी नहीं होगा माइनस प्लस करने से भी नहीं हो रहा तो क्या करें हम एक काम करते हैं जोड़ते हैं इनको और उनको क्या करते हैं हम एक काम करते हैं छीदा जोड़ा तो नही U का ULT A क्या होता है आपका 15 का ULT A 12 होता है ये जो है मैंने अल्डरी सिखा दिया है फर्स्ट जो मेरी वीडियो थी कि किसी भी चीज का ULT A निकालना है तो माइनस 7 करना है और अगर T का ULT A निकालना है तो 20 माइनस कर दीज़े 27 में तो 7 आजाएगा 7 को जी बोलते है है न ये जो है बहुत important चीज़ है अल्डी बता चुका हूँ उल्टा सीधा कैसे आएगा तो ये मैं सूचेगा मैं बस कराते जा रहा हूँ आप करते जाएगा ध्यान दखेंगे U को क्या बोलते है U का उल्टा क्या होगा भाई U का उल्टा होगा 6 मतलब अगर 27 U कितने पर आता भाई U जो है वो आता 21 पर है न ये 6 आगए क्या आगए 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 6 तो यही मैं बोलता रहा हूँ आपको कई स्ट्रिंज होंगे पता नी क्या कर रहा हो भाई पतानी में क्या कर रहा हूँ पता है क्या कर रह着 है बी का उल्टा क्या तू 27 बoka 25 टीके ये S का उल्टा कितना भाई S का उल्टा आपका 18 ऐकी 18 और 50 का मैंने 7 निकाल लिग carrying plus कर लीजे सबी को देखते हैं 10 20 21 ठीक है और यहां पर कितना आगा यह आपका 25 25 25 कितने 50 50 60 70 71 71 और यहां पर सरी सर सरी है ना सर सर यहां यह तो कितना होगा चलिए जिक्स्टी जिस इस सेवन जो गया अच्छा 67 आगे हमारे पर 26 60 1 दिया है तो मैं अगर शेखटा दूं तो 61 जाएगा कि में च्यों गटा रहाँ किक्वी मेरे पास लेटर कितने 16 25 6 6 लेटर है इसली मैंने 16 गटाए mapach है और मुझे निकालना क्या है F O R T U N A T E का उल्टा निकालना है और प्लस करना है F का उल्टा बताया F का F का उल्टा कुछ दिर पहले बताया था 27 में से 6 मानिस करेंगे तो 21 बचेगा उका भी हमें पता ये निकाला ही था उका हमने तो उका 12 आएगा R का 9 आएगा उल्टा T का 7 आएगा उल्टा U का 6 आएगा उल्टा N का कितना आपका N का 13 आएगा उल्टा N का M होता उल्टा ठीक है और A का 26 उल्टा आएगा T का कितना आएगा अभी निकाला 7 ये 22 कर दीजे भाई साब सब को प्लस कर दीजे उठाईएगा सबको प्लस करेंगे प्लस करिए सबको चली से कमेंट कर दीजेगा प्लस करके यह जो बनेगा बनेगा 123 ठीक है और कितने लेटर हैं दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो गटा दीजेगा नो गटाएंगे तीन तो पहले गट गट गए बीस बीस में ते बीस गट गट गए और छे अना आपको 114 114 आप्शिन नमबर B 114 आप्शिन नमबर B बहुतằng नहीं था टफ ता लेकिन व crash में concept एक बार समझ गए तो सिंपल बेट जाता है नहीं समझे तो इस keyboard को आप 꽃ot कर करेंगे क्या इसका आंसर होगा कमेंट कर दीजएगा अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजेगा शेयर कर दीजेगा इसकी पीडिया आपको टेलिगरांग गूर्फ में मिल जाएगी वेलकम ओके थैंक यूफ ए वाचिंग दीजिए पर आपके एक्जाम के लिए आपके रिसल के लिए